एक कक्षा दो का बच्चा अचानक अपने माता पिता को अम्मी अब्बू कहकर बुलाने लगा। इस बात से परिवार वाले इतने ज्यादा परेशान हो गए कि वो इस बात की शिकायत लेकर डीएम के पास पहुंच गए हैं। जी हां, बच्चे ने मम्मी पापा की जगह जैसे ही अम्मी अब्बू बोलना शुरू किया, उसकी माँ बाप डीएम के पास जा पहुंचे। इतना ही नहीं बल्कि परिवार वालों ने जब बच्चे की किताब देखी तो उन्हें समझ आया कि बच्चा मम्मी पापा की जगह अम्मी अब्बू क्यों कह रहा है। जिसके बाद गुस्से में परिजनों ने किताब को लेकर भी आपत्ति दर्ज करते हुए डीएम से शिकायत की है, किताब पर बैन लगाने की मांग भी कर डाली है। तो वहीं दूसरी तरफ अब इस मामले से परिजनों के अलावा हिंदू संगठन ने भी आपत्ति जताई है। पूरा मामला क्या है, कहाँ का है, सब कुछ आपको विस्तार से आगे की रिपोर्ट में हम बताते हैं। उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। एनसीईआरटी ने अपने सिलेबस में कुछ बदलाव किए हैं, कहीं से कुछ हटाया है तो कहीं कुछ ऐड ऑन किया गया है। यूं तो गणित की किताब में भी कुछ हिस्से हटाए गए हैं, लेकिन विवाद अभी इतिहास पर हो रहा है। देश में एनसीईआरटी की इतिहास की किताबों में मुगलों का इतिहास कथित तौर पर हटाए जाने को लेकर एक तरफ जहां देश में बहस छिड़ी हुई है, वहीं इसी बीच एक ऐसा मामला सामने आया है जहां सात साल के बच्चे ने अपने मम्मी पापा को अम्मी अब्बू कहकर पुकारा तो ये मामला डीएम तक जा पहुंचा। परिजन को इससे परेशानी थी कि अगर मेरा बच्चा हिंदू है तो मम्मी पापा की जगह वो अम्मी अब्बू क्यों कह रहा है। आपको बता दें कि देहरादून में आईसीएसई बोर्ड से पढ़ने वाला कक्षा दो का एक छात्र अपने माता-पिता को बार-बार अम्मी अब्बू कहकर पुकार रहा था। बच्चे के पिता ने आरोप लगाया कि उनका बेटा स्कूल की किताब में एक चैप्टर से इन शब्दों को पढ़ने के बाद उन्हें मम्मी पापा की जगह मम्मी पापा के बदले अम्मी और अब्बू कहकर लगातार कई दिनों से पुकार रहा था। सात साल के इस बच्चे के पिता ने कहा कि अचानक ही उनके बेटे ने उन्हें अब्बू कहा और अपनी मम्मी को अम्मी कहना शुरू कर दिया। ओरिएंट ब्लैक स्वान हैदराबाद की तरफ से पब्लिश गुलमोहर के पहले चैप्टर में माता और पिता के लिए अम्मी और अब्बू का इस्तेमाल किया गया है, जिसको लेकर इस बच्चे के पिता मित्तल ने आपत्ति जताई है। आपको हम बता दें कि उन्होंने ये भी कहा है कि हिंदी की किताबों में माता-पिता और उर्दू की किताबों में अम्मी और अब्बू का इस्तेमाल होना जायज है, लेकिन इंग्लिश की किताब में माता-पिता के लिए अम्मी और अब्बू का इस्तेमाल करना कहाँ से सही है, ये सरासर गलत है। ये किताब केवल देहरादून ही नहीं बल्कि देश भर के सभी आईसीएसई स्कूलों में पढ़ाई जाती है बच्चों को। इससे बच्चों पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। ऐसी बातें कहते हुए बच्चे के परिजन डीएम के पास जा पहुंचे। आपको हम बताना चाहेंगे कि डीएम के पास जब ये पहुंचे तो परिजनों का कहना है कि उन्होंने पहले स्कूल के प्रिंसिपल से इसकी शिकायत की थी। वहां बताया था कि किस तरीके से उनका बच्चा मम्मी पापा की जगह उन्हें अम्मी अब्बू कहकर पुकार रहा है, जिससे उन्हें परेशानी है। लेकिन उनका ये भी कहना है कि इस पर स्कूल प्रशासन ने कोई भी एक्शन नहीं लिया, बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया गया। उसके बाद अब वो जिला प्रशासन से मदद मांगना चाहते हैं। यही वजह है कि जिलाधिकारी से जाकर इस बात की शिकायत की है कि उनके बच्चे को इंग्लिश की किताब में अम्मी अब्बू पढ़ाया जाता है। किताब में एक चैप्टर में फादर का अर्थ अब्बू और मदर का अर्थ अम्मी लिखा हुआ है और इसी को पढ़ने के बाद बच्चा अब अपने मम्मी पापा को अम्मी अब्बू कहकर पुकार रहा है, जिससे उन्हें परेशानी है। इस बात से परिजन को इतना ज्यादा परेशानी हो गई कि जिलाधिकारी के पास शिकायत लेकर पहुंचे। जिलाधिकारी ने इस पूरे मामले को सुना और इस पर संज्ञान लेते हुए शिक्षा अधिकारी को उस पूरे मामले पर जांच पड़ताल करने को कह दिया गया है। पता लगाने को कहा गया है कि क्या ये बात सच है और कितने बच्चे इससे प्रभावित हो रहे हैं, क्या कुछ इस पर परिजनों का कहना है। इस मामले की जांच शिक्षा अधिकारी के द्वारा की जाएगी। जिलाधिकारी का कहना है कि पहले इस पूरे मामले को अच्छे से देखा जाएगा, जांच की जाएगी और तभी अगर कार्रवाई करने लायक ये मामला साबित होता है तभी कोई कुछ कार्रवाई करेगा। आपको हम बता दें कि बच्चा 7 साल का है, हिंदू धर्म से ताल्लुक रखता है और कक्षा 2 में पढ़ाई करता है। इनके पिता एक किसान हैं और उन्होंने ही जिला अधिकारियों से बच्चे को पढ़ाए जाने वाले किताब और उसमें माता पिता की जगह अम्मी अब्बू का अर्थ बताने को लेकर शिकायत दर्ज कराई है। इसको लेकर जिलाधिकारी ने शिक्षा अधिकारी को इस पर जांच करने का आदेश दे दिया है। बाकी अब आगे इस पर क्या कुछ अपडेट आती है आपको हम जरूर बताएंगे। तब तक आप उस पूरे मामले पर अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहिए Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।